हलो और बुड इवनिंग तो आल डियर फ्रेंज आल डियर होमिपैथ, सभी होमिपैथिक सक्सातियों को, स्टूडेंट्स को मेरा नमिशकार, तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज बहुत दिनों से एक इच्छा थी कि होमिपैथि के बारे में कोई सीरीज शुरू करें, यूट्य ने एक किताब 1888 में लिखी थी, 50 Reasons for being a होमिपैथ, जो कि बहुत इंस्पाइरिंग बुक है, और उसका एक-एक रीजन जो है, वो बहुत सॉलिड है, मैं चाहता हूँ उसको आपके साथ शेयर करूँ, तो हम जब 50 Reasons पढ़ेंग जानेंगे, उसके लिए हम एक 50 episodes की सीरीज मैं आपके समक्ष प्रस्तुत करूँगा, इसके बारे मैं आपको एक-एक करके हर Reasons के बारे में बताऊँगा, मगर आज हम पहले बेसिकली डॉक्टर बरनेट के बारे में जानकारी ले ले ले, डॉक्टर बरनेट कौन थे, सो डॉक्टर बरनेट का पूरा नाम है James Compton Burnett, जो की 1840 में इनका जन्म हुआ, इसके बाद उनकी पढ़ाई के दोरान उन्होंने 1865 में वियना आस्ट्रिया से अपनी मेडिकल की पढ़ाई पूरी की, और डॉक्टर अल्फरेड हॉक्स के टच में जब यह आए, तो 1872 में वो होमिपती की प्रती डाइवर्ट हुए, कनव 26 में उन्होंने अपनी MD की पढ़ाई पूरी की, डॉक्टर बरनेट के बारे में एक बात यह है कि वो सबसे पहले व्यक्ति हैं, जिन्होंने वैक्सिनेशन ट्रिगरिंग इलनस के बारे में अवेर किया था, लोगों को जनकरी दी थी, और उसके पर उन्होंने अपनी बुक लिखी है, वैक्सिनोसिस जो की 1884 में पबलिश होई थी, इसके बाद में बहुत लेंड व्यक्ति थे, लगबग अपनी लाइफ दूरेशन, उन्होंने 20 बुक्स लिखी है, एक नोसोड जो बेसिलिनम है, आज की तारिक में हमारे होमीपथी में बड़ा यूसफुल टूल ह बिमारियों को जड़ से खतम करने के लिए उसको उन्होंने प्रूव किया, we are thankful to him for that, इसके अलावा एक और बहुत मतपूर्ण चीज़ है, डॉक्टर बरनेट जो है, वो कूपर्स क्लब के मेंबर रहे है, अब कूपर्स क्लब क्या है, कूपर्स क्लब में डॉक्टर क्लार डॉक्टर कूपर और डॉक्टर बरनेट, ये तीनों ने मिलके रोज शाम को ब्रिटेन में, एक ब्रिटिश में होमिपती का एक बड़ा माहिल स्टोन है, वहाँ ये लोग रोज शाम को बैठक करते थे, आज दिन भर में हमने जो भी किया है, या जो भी सीखा है, उसको वो लोग आपस में शेयर करते थे, उस वही एक बड़ा महत्वपूर्ण मीटिंग पॉइंट है, जहां से हमारी जो क्लार्क की जो डिक्शनरी है, डिक्शनरी ऑफ मेडिया मेडिकाई भाइक, डॉक्टर क्लार्क, उसका बड़ा कंटेंट सिंटम्स जो है, वो इस मीटिंग के थ्रू निकल के कूपर्स क्लब को उसका श्रीज आता है, तो भी आर्टली थैंक्फुल तो दिस टीम, तीनों लोगों को हमारा सलाम है, आज का जो दिन है हमारा या आगे की जो अभी हमारी सिरीज है, वो डॉक्टर बर्नेट पे कंसेंट्रेट रहेगी, तो डॉक्टर बर प्राक्टिकल व्यक्ति थे और बहुत जबर्दस्त काम किया है, आगे जब हम इस सिरीज में उनका जो खास करके जो फर्स्ट एपिजोड है, जिसमें उन्होंने कैसे वो कनवर्ट हुए होमिवेति की और कैसे उनका डैवरिजिन हुआ, वो बड़ा इंट्रेस्टिंग है, सो मेरा आप सबसे निवेदन है, कि आपको एक भी एपिसोड मिस नहीं करना है, सभी सुनना है, मैं आपको बहुत अच्छे से अपडेट करूंगा, और मेरा प्रयास है कि अच्छे से अच्छे तहरीके से आपको सुनाओं, और हम लोग, आप लोग भी अपने कुछ राय है इस बारे में तो शेर करें, मिलते हैं, रेगुलरली मेरा प्रयास रहेगा, एक या दो एपिसोड हम लोग करते रहें, यूट्यूब पे अप्लोड और आपको अवैर करें, सी यू, बाइ-बाइ, जय हो में बती, नमस्कार